दिवाली की रात चुप चौप एक नारियल इस जगह गार दे आपके पास कभी भी धन की कमी नहीं हो पाएगी दिवाली की रात अम अभश्य की रात होती है इसलिए दिवाली की रात में बहुत सारे ऐसे अचुप टोटकी किये जाते हैं जो कि कभी भी निश्फल नहीं होते हैं हमेशा यह हैं टोटके सफल होते हैं इसलिए दिवाली की रात मा काली की पूजा करने के साथ ही बहुत सारे टोटके भी लोग करते हैं इसलिए आज हम आपको एक ऐसा ही टोटकाई यानि की उपाय बताने जा रहे हैं यदि आप दिवाली किरात करते हैं तो निच्चे दूरूप से आपके घर में पैसों से संबंदित सभी प्रकार की समस्या खत्म हो जाएंगी और पैसों से संबंदित कोई भी समस्या इस साल नहीं रही तो आई ये जान लेते हैं हमावश्य किती थी आत्यांती महत्रपूर मानी गई हैं इस दिन किये गए जो भी हम उपाय हैं वह बहुत ज़्यादा प्रभाशाली और शेगर फल्दाई माने जाती हैं अमावश्य में किये जाने वाला उपाय बिल्कुल चुपचाप और पूर विश्वास से करना चाहिए तो जो हम आपको पाय बता रहे हैं वह बिल्कुल चुपचाप करना है इस बार दिवाली 27 अक्टुबर रविवार के दिन मनाई जा रही है रविवार के दिन भी टोटके करना आती शुब माना जाता है दिवाले के दिन आईए जान लेते हैं ऐसा ही एक अचूक टोटका इन टोटकों को करने से आपका फायदा होगा इससे आपका कोई भी नुक्सान नहीं होगा और किसी अन्यवैक्ति का इससे कोई नुक्सान नहीं होगा तो आईए जान लेते हैं हम अवस्त्य के दिन एक सूखा नारियल ले यानि जिसे कि हम गरीग गोला कहते हैं इसको लेकर इसमें छेद कर दे और उस छेद करने के बाद उस छेद के अंदर चीनी का महीन जो बूरा होता है उसे भर दे फिर उसे किसी निर्जन इस्थान पर यानि सुनसान इस्थान पर जाके किसी पेड़ की नीचे छोटा सा गड़ा खोतकर जहां पर चीटिया आती जाती दिख रही हो वहां पर ये गड़ा बनाकर इस नारियल को वहीं पर रख दे या फिर वहां पर गाड़ दे इसके बाद जैसे ही आप इसको गाड़ेंगे इसके बाद इसको ठक दे और प लिए अपने घर चले हैं यह उपाय बहुत ही अमभूग उपाय यानि शीग्रही फलदाई उपाय माना जाता है इस उपाय को यदि आप करती हैं तो माता लक्ष्मी के आप पर किर्पा महर्मान रहती है और यह उपाय करने से आपके घर में हमेशा शुक्षम रिद्य और हर्शेमम यश्क के प्राप्ति होती है तो दिवाली के दिन इस उपाय को जरूर करें जो कि हमने आपको बताया है यदि आपको आज के वीडियो पसंद आया हो तो आप इसको देख सब्सक्राइब नहीं किया तो आज सब्सक्राइब कर ताकि आने वाली नई वीडियो की नॉटिफिकिशन आपके बाद सबसे पहले आसके धन्यवाद